Hello everyone, welcome to all next exam. Himachal Pradesh B.Ed entrance 2021 की इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम करेंगे पार्ट टू, किसका? Educational commission and committees in India का भाग दो। हम इन वीडियोज़ को डिटेल में कर रहे हैं। इससे पहले मैं आपको प्रीवियस ईयर की सारी वीडियोज़ वो प्रोवाइड करवा चुका हूँ, ठीक है। तो हम इसमें अब डिटेल डिटेल वाला सेक्शन जो है कर रहे हैं इनका, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और जो चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं इसका सेकंड पार्ट। हमने जो पहले चार कमेटी के बारे में पढ़ लिया था, आज हमारी फिफ्थ कमेटी है। कौन सी थी ये कमेटी या commission? कलकत्ता यूनिवर्सिटी commission, या इसको और नाम से भी जाना जाता था सैडलर commission. बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, इसको सीधा क्वेश्चन आता है कि कलकत्ता यूनिवर्सिटी commission का जो सेकंड नाम था वो क्या था। तो ये कब बैठी थी? तो ये बैठी थी चौदह सितंबर 1917 को ये कमेटी जो है वो बैठी थी। और इसके जो चेयरमैन थे, चेयरमैन कौन थे? माइकल सैडलर, ठीक है। अब देखते हैं कि इसने रिकमेंडेशंस क्या क्या दी थी। इसने बोला था कि जो स्कूल का कोर्स है वो 12 साल का होना चाहिए, उसके बाद जो है वो बच्चों को जो स्टूडेंट्स को जो है कहाँ पे एडमिशन के लिए यूनिवर्सिटी में जब एडमिशन लेंगे तो उसके लिए जो है वो एग्जामिनेशन को पास करके जो है वो यूनिवर्सिटी में दाखिल हों, ठीक है, ताकि उनमें यूनिवर्सिटी में एडमिशन लें। पहला था कि सिंपल सा कि twelve years of course should be introduced, okay. अब सेकंड क्या था, इन्होंने क्या बोला था कि जो बोर्ड्स हैं, जैसे हमारे होते हैं ना एचपी बोर्ड या जो हमारे बोर्ड्स हैं, एक होता है हमारा हिमाचल बोर्ड और एक होता है हमारा एचपी बोर्ड, सेकेंडरी एजुकेशन का बोर्ड अलग है और जो टेंथ तक का बोर्ड वो अलग है। तो उन्होंने भी सेम रिकमेंडेशन दी थी, for this purpose of high schools and intermediate education separate board should be established, कि उनके लिए जो है वो अलग से बोर्ड जो है वो स्थापित किए जाएं। ओके, और उन्होंने और क्या बोला था, थर्ड पॉइंट, जो हमारा डिग्री का कोर्स है उसकी ड्यूरेशन जो है वो हमेशा हमें हमारी तीन साल की रहनी चाहिए। जो हमारा डिग्री का कोर्स है उसकी जो हमारी तीन साल तक वो रहनी चाहिए। ओके, और उन्होंने क्या बोला था कि it emphasize the facility of education of science and technology, female education and teacher training. उन्होंने जोर दिया था, किस पे दिया जोर दिया था कि साइंस और एजुकेशन की, साइंस और एजुकेशन की जो हमारे एजुकेशन है, साइंस की एजुकेशन के पे और टेक्नोलॉजी पे उन्होंने बेस दिया था। और दिया था हमारे किस पे, टी, टीचर की ट्रेनिंगों के ऊपर उन्होंने ज़्यादा जोर दिया था। फीमेल एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि फीमेल एजुकेशन को किसने जो सर्व सर्वप्रथम जो है वो जोर दिया था, वो किसने दिया था, हमारे सैडलर commission ने। ओके, आई होप आपको समझ आ रहा होगा। थर्ड क्वेश्चन हमारा कि जब इस रिकमेंडेशन के बाद जो है इसको एक्सेप्ट कर लिया गया गवर्नमेंट के द्वारा, अब इसके बाद क्या हुआ, सात नई यूनिवर्सिटी जो है वो एस्टेब्लिश की गई। कब कब? 1916 से लेके 1921 के बीच में सात नई यूनिवर्सिटी जो है वो एस्टेब्लिश करी गई। और ये वाला क्वेश्चन जो है हमें प्रीवियस ईयर में भी देखने को मिला था। तो वो सात यूनिवर्सिटी कौन कौन थी? अलीगढ़, लखनऊ, बनारस, मैसूर, पटना, ढाका और उस्मानिया। ये थे हमारी सात यूनिवर्सिटीज़। नेक्स्ट है हमारा हैटहॉक commission या कमेटी, ये कब बैठी थी? उन्नीस सौ उनतीस में जाके बैठी थी। और इनके जो चेयरमैन थे वो कौन से? फिलिप हार्टोग थे। तब इसका नाम जो था इनके नाम पर हार्टोग कमेटी जो है रखा गया था। अब इन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी थी वो हम देखते हैं इस कमेटी ने। इन्होंने बोला था primary education needed more attention through it was necessary to make it compulsory, कि जो हमारी प्राइमरी एजुकेशन है उन पे जो हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और इसको कंपलसरी करना चाहिए। सेकंड इन्होंने क्या दिया था कि ओनली जो डिजर्विंग स्टूडेंट है वही जो है वो हायर एजुकेशन या इंटरमीडिएट एजुकेशन में जाएं, ठीक है, कि जो डिजर्विंग स्टूडेंट ओनली वही जाएं। और इन्होंने थर्ड पॉइंट बोला था मोस्ट इंपॉर्टेंट कि the average student after eighth eighth class should be diverted to vocational courses, कि जो है वो, वो मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट जो है उनको जो है वो वोकेशनल कोर्सेज की तरफ जो है उनको भेजना, किसके बाद? हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के बाद उनको वोकेशनल कोर्सेज में ज़्यादा एनरोल करवाना। ये इनका क्या था, इस कमेटी की क्या थी रिकमेंडेशंस। ये सारी इतनी इतनी बड़ी बड़ी रिकमेंडेशन दी थी, लेकिन आज भी ये, ये सब चीज़ें जो फॉलो ढंग से नहीं होती हैं। हमारी जो एजुकेशन है आज भी वो भी हमारी एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड कोई भी नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आज आज हमारे जो बीटेक के स्टूडेंट्स हैं वो आज भी या तो बीटेक स्टूडेंट गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं या तो फिर किसी कंपनी में कंपनी में जॉब जॉब कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा ही होता है मैक्सिमम टाइम पे। लास्ट आज हम देखेंगे, आज का हमारा लास्ट है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो उसमें यही है। इसको हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे इसको। Wardha scheme of basic education, Wardha scheme of basic basic education, इसके जो चेयरमैन थे वो कौन थे? जाकिर हुसैन। लेकिन इसके इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है कि क्या हुआ था कि जो महात्मा गांधी जी की जो उनकी पत्रिका थी उस पत्रिका का नाम था हरिजन। क्वेश्चन ये भी आता है, जीके में क्वेश्चन आता है कि महात्मा हरिजन जो थी वो किसके द्वारा चलाई जा, जाने वाली पत्रिका थी, तो वो कौन सी थी? महात्मा गांधी जी की। तो क्या हुआ था कि thirty first July nineteen thirty seven को महात्मा गांधी जी ने अपना एक आर्टिकल पब्लिश करा, किसमें? जो उनकी जो वीकली जो उनकी पत्रिका थी उसमें।
उसमें उन्होंने क्या बोला कि ऑल इंडिया एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, उसके बाद उन्होंने एजुकेशन के ऊपर थोड़ा सा उन्होंने लिखा। उसके बाद क्या हुआ तुरंत बाद कि all India national education conference was held on October twenty twenty two and twenty three nineteen thirty seven, ठीक है। कि उसके तुरंत बाद क्या हुआ कि all India national education conference जो है वो बैठी, ठीक है। और उसी कॉन्फ्रेंस को क्या नाम दिया गया, वर्धा एजुकेशन कॉन्फ्रेंस जो है इसका नाम दिया गया, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी, जो एक कमेटी बैठी कमेटी बैठी थी, इसकी अध्यक्षता अध्यक्षता की थी हमारे किसने, महात्मा गांधी जी ने खुद की इसकी अध्यक्षता करी थी। तो यहीं से क्वेश्चन आता है कि वर्धा स्कीम जो था वो किसकी जो द्वारा जो थे रेकमेंड करी गई थी, तो वो करी, करी, करी गई थी हमारे महात्मा गांधी जी के द्वारा। ओके, उसके बाद इसके आउटकम्स क्या हुए, आउटकम ये हुए कि उसके बाद जो है महात्मा गांधी जी ने एक कमेटी का अपॉइंट अपॉइंट करा। महात्मा गांधी ने उसके बाद एक कमेटी जो है अपॉइंट करी और उस कमेटी के जो हेड थे, प्रेसिडेंट थे, वो किसको बनाया गया, डॉक्टर जाकिर हुसैन को बनाया गया। ओके, उसके बाद इन्होंने इस कमेटी ने अपनी जो थोड़ा इन्होंने रिसर्च करा, उसके बाद इन्होंने अपनी कुछ रिकमेंडेशन दी। वो रिकमेंडेशन क्या थी वो हम देखते हैं। The main finding of commissions were, जो इसकी मेन फाइंडिंग्स थी वो क्या क्या थी, to introduce the basic handicraft in the syllabus, कि जो सिलेबस में है उसमें उसको बेसिक हैंडीक्राफ्ट जो है उसको इंट्रोड्यूस किया जाए, ठीक है। क्योंकि महात्मा गांधी जी का एक विज़न था, उनको इनको विज़न ये नहीं था कि बहुत बड़ी बहुत बड़ी बड़ी जो है कंपनी स्थापित किया, उनका विज़न ये था कि जो गांव के लोग हैं उन पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए। उन्होंने फॉर एग्जांपल उन्होंने पंचायती राज का सिस्टम बनाया, क्योंकि उन, उनको पता था कि अगर गांव अगर क्योंकि India की जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादातर ग्रामीण पॉपुलेशन है, तो उनको पता था कि अगर भारत का जो उत्थान करना है तो हमें पहले जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं उनको साथ में लेके करना पड़ेगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, बेसिक हैंडीक्राफ्ट को जो सिलेबस में इंट्रोड्यूस करने की इन्होंने रिकमेंडेशन दी। और इन्होंने सेकंड क्या बोला कि हिंदी की introduction introduce of teaching through Hindi, Hindi के ज़रिए जो वो टीचिंग करी जाए, कब कब से कब तक, क्लास टू से लेकर क्लास सेवन तक। ओके, इनको जो है वो हिंदी में टीचिंग करी जाए। और उन्होंने ऐसा भी, इन्होंने इस, इस कमेटी के अकॉर्डिंग ये भी था कि remove the teaching of English from earlier year of school, कि स्टार्टिंग में जो है वो इंग्लिश को क्या किया जाए, रिमूव कर दी जाए सिलेबस से। और इंग्लिश जो है कब स्टार्ट, कब को इंट्रोड्यूस करवा जाए कि eighth standard onwards, eighth standard से लेके आने वाले सभी क्लासों में उसके बाद जो इंग्लिश इंग्लिश को जो है इंट्रोड्यूस की जाए, ठीक है। उससे पहले जो, जो है सिर्फ हिंदी में इंट्रोड्यूस किया जाए। और एक कल हमारा क्वेश्चन था कि इंग्लिश को इंट्रोड्यूस करने का रिकमेंडेशन किसने किसने करी थी, तो वो थे हमारे लॉर्ड मैकाले। वो भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने एक और चीज़ बोली थी, the first seven year of schooling to be organised as an individual integral part of a free and compulsory nation wide education, ठीक है। कि जो स्टार्टिंग के सात साल होते हैं स्कूलिंग के, उनमें जो है वो फ्री और कंपलसरी एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करवाई जाए।
ठीक है? और इसकी, इससे संबंधित हमारे हमारे पास आर्टिकल भी हैं। आर्टिकल नंबर फोर्टी फाइव क्या बोलता है? ठीक है, वो हमारा क्या है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ में आता है हमारा वो आर्टिकल नंबर फोर्टी फाइव। तो वो बोलता है कि फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करवाई जाए, ठीक है। लेकिन जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ होती हैं वो इतनी इन्फोर्सेबल नहीं होती हैं, तो उसको क्या करा कि उसको फंडामेंटल राइट राइट बना दिया गया और फंडामेंटल राइट बना के उसको आर्टिकल ट्वेंटी वन ए में रखा गया, ठीक है, राइट टू एजुकेशन को, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग अब ये ज़रूरी हो गया है कि हर हर स्टेट जो है वो क्या करवाए, बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड करवाए, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे जो committees और इसके ये थे, ठीक है, कमेटी और commission वाले, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना, share करना, like भी करना और चैनल को करना subscribe, ओके। तभी मैं आपको काफ़ी डिटेल में भी इसको इनको जो है करवा करवाऊँगा, एमसीक्यू फॉर्म में भी इनको लेके आऊँगा, पर पहले ये कंप्लीट हो जाए, ओके। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा share ज़रूर करना, ठीक है, share. Thank you and have a nice day.